हम गौ को माता भी कहते हैं लेकिन गौ माता को गंदगी में बैठने के लिए मजबूर करते हैं सूबे के मुख्यमंत्री योगी आदितिनात हर मंच से गौ सेवा को लेकर हिदायत देते हैं कहते हैं कि हम गव को माता भी कहते हैं और गव माता को गंदगी में बैठने के लिए मजबूर भी करते हैं बिल्कुल सही कहा मुख्यमंत्री जी ने अरे जिस सूबे के मुख्यमंत्री गव सेवा के लिए सरकारी ख़जाने खोल देते हैं उसी सूबे में गौवंचों की हालत क्या है आप इन तस्वीरों में देख सकते हैं हम चाहते तो थे कि आपको ये तस्वीरें खुल कर दिखाएं लेकिन हम नहीं दिखा सकते क्योंकि ये तस्वीरें आपको विचलित कर सकते हैं ये तस्वीरे हैं बहराईच की जहां के गौशाला की क्या हालत है आप खुद देख लीजिए यहां गौवंचों की हालत बत से बत्तर है मरी हुई गायों के साथ जहां जीविद गौवंच को भी गड़े में मरने के लिए छोड़ दिया गया है यहां कुछ ऐसे गौवंच भी मिले जिनके शरीर में कीड़े लगे हुए थे लेकिन उनकी ये तकलीव देखने वाला कोई नहीं ये हम नहीं कह रहे हैं ये कह रहे हैं गौवंच के लिए काम करने वाले बजरंग दल के सैसैयोजग शुबम तिवारी वही शुबम तिवारी जो अचानक अपने साथियों के साथ बहराईच के परसेंडी गौशाला विवस्ता देखने के लिए पहुँच गए लेकिन वहां पहुँच कर उन्होंने क्या देखा आप खुद ही सुन लीजे तो वहां पे जो अभयवस्ताय को दिखी वह बहुत ही दयनी इस्तिति अर्थात गायों कि जो स्तिति वहां पे देखने को मिली हम लोगों का सब से आधा अंके होँगे खुली खुली रहे गई जब अम लोगों ने गौशाला का नेफ़ण нач शुरू किया तो वहां पर हम लोगों को दिखाई पड़ा कि जो मृत गववन्ष हैं उनकी संख्या अधिक्तम से अधिक्तम अर्थात वहां पे खुले रूप से मतलब गढ़ों में इस तरीके से 8-9 गायों को एक तरीके से फेक दिया गया और उसी में वो सड़ रही गाये गाये सड़ रही उनके उपर कीणे उसी में डोल रहे और सबसे आश्या जनक बात ये लगी एक जिन्दा गववन्ष को उन 6 गववन्षों के बीच में फेक दिया गया और उस सड़ी हुई गायों के कीणे उसको और बुरी कंडिशन में मार डाले हम लोगों ने जब उसको देखा जब हम लोग बहुत चला कि वो जीवित उसके बाद में जब हम लोग बहुत इक सत्यापन में और इधर उधर टहलना शुरू किये तो वहां पे कई ऐसे गड़े था जिनमें में मैंशे गववन्ष के आउसी बाहर निकले हुए किसी का मुह निकला हुआ किसी का खुर निकला हुआ उसके बाद इसे जगे उनके शरीर पे थे जिसमें कीड़े पड़ गए और उनकी कभी किस्सा व्यवस्ता सुद्धिन ने फिर हम लोगों ने वहां के तहसील के जो हमारे उपजिलादिकारी मौदें का सरगंज के उनको हम लोगों ने सूचिना दी मैंने कहा तो उनों वो कुछ तत्प कैसर गंज के उपजिलादिकारी मौदें हम लोगों की आगरे को सुद्धकार किया और अपने नायब तहसीलदार जी को मौके का निर्षन करने के लिए ततकाल उप से भेजा नायब सहाब के आतने के बाद पूरा का पूरा उन्होंने जब निर्षन किया तो उन्होंने भी ये इस विशय को रखा सबके सामने कि हमने इसको बहुत पहले एक बार वर्नी दी थी कि गौशाला का संचालन सुचार रूप से करूं और ये सड़ा हुआ भूसा खिला रहाता और आज भी सड़ा हुआ भूसा खिला रहा है और इस तरीके से गवन्स मुनित पाए गए लेकिन जब इसके बारे में हमने जलादिकारी से बात की तो उन्होंने क्या गजब दरील दी उन्होंने इस पूरे मामले पर सफाई देते हुए साफ कह दिया कि गौशाला में सब चंगा सी कि नो अगस्त को जार इप्रिस को एस्थाई गोवास्रेस्थल परसेंडी में गाय की दो गाय की मिरत्ति की सुझना प्राप्थी थी लगवक तीन वजे के असपास तकाल इसको गंभीरता से लिया गया और मुख्य पसुची गिस्था दिकारी राक्टर वल्वन सिंको इस संजय ने विक्षम कर अपनी आख्या प्रेशिक करने के लिए रहा गया मुख्य पसुची किस्था दिकारी द्वारा इस्थल पर विक्षम किया गया और वहां पर भूसा चाहरा दाना इत्यादी की परियाप दिवस्था है इसमें 32 कुंटल घुसा वर्तवान में मौजूद है और 6-8 कुंटल के आसपास दाना है पराचारा भी है एक एकड़ में उपलब्द है और पानी त्यारी की पुरी वस्था है जो दो या तीन तीन गो बंस की म्रत्ति इनके संज्यान में आई इनके द्वारा अब्द कराया है कि यह काफी बीमार थी ब्रादे थी और इनकी बीमारी के कारण हुए है असफुची किस्था दिकारी कुंटलेश के द्वारा इनका इलाज भी किया गया रधू इसमें वीडियो में दिखा गया कि बचला को जीवित उसमें जिराववाप बताया है इसके संब्द में मख कि दफनाय जा रहा था तो एक बच्छवा गउसाला से निकल कर उस गड्डे में गित रहा था बाद में उसको सुरक्षित निकाल लिया गया है और वह सुरक्षित है उसका फोटो भी आपके संज्यान में हम भेज रहे हैं इस प्रकार रृथम दर्ष्ट्या मुख्या इस विस्षा अधिकारी और खंड विकास अधिकारी द्वारा अपने पदेयन दायत को का निर्वैन लाई गया ऐसी दसा में यह दिन रती हुई थी तो उसको कुछ इस्तर पर सुचित करना चाहिए था और इलाज की भी कोई दिक्कत थी तो भी अफ्यत कराना चाहिए था अते अपर जिलादिकारी स्री जैचन पाल्ले जी ने इनकी रिपोर्ट का परिक्षम किया और जिलादिकारी से भी बातचीत की तो इसमें इस पस्थ है कि ग्राम पंचाद अधिकारी द्वारा कुछ लापलवाई वरती गई है नियमित रूप से वहाँ पर चार केर टेकर ह होने के पाद भी बिना संग्यानिक की यह उनको दबनाय जारा था तो यह कुछ इंत नहीं साइच खेर इससे आगे हम क्या ही कहें इन तस्वीरों को देखकर आप खुद अंदाजा लगा लीजिए कि आखिर सच कौन बोल रहा है और कौन जूट बहरायत से रामबरन चौदरिक रिपोर्ट यूपी ताग